कार्यक्रम में श्रोताओं, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हमारी मेहमान हैं डॉक्टर श्रुति कुमार, जो कि वरिष्ठ बाल रोग विशेषज्ञ हैं और बाल विकास में आपका स्पेशल इंटरेस्ट है। और आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर हम आपसे बातचीत करेंगे। वो विषय है स्क्रीन टाइम और पेरेंटिंग। डॉक्टर श्रुति कुमार, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार अनिल जी।
सबसे पहले तो ये बताएँ कि स्क्रीन टाइम से एक आम श्रोता क्या समझे?
तो स्क्रीन टाइम जो भी हमारा हैंड यूज डिवाइसेस हैं, जैसे टीवी, मोबाइल, लैपटॉप, आईपैड, जो वीडियो गेम्स हैं, ये सारे अगर हम टुगेदर देखें तो ये स्क्रीन टाइम कहलाते हैं।
यदि हम आंकड़ों की बात करें, भारतीय परिदृश्य में ये स्क्रीन टाइम कितना है, इसका प्रिविलेंस कितना है?
जब हम न्यू बॉर्न से देखते हैं तो ऑडिटरी स्टिमुलेशन या विजुअल स्टिमुलेशन के लिए हम बात करते हैं, तो मुझे मैंने कहा कि बच्चों से आप बात करते हैं, हाँ मैम हम बच्चे को सुनवाते हैं चीज़ें, तो मैंने कहा कैसे सुनवाते हैं, तो मोबाइल से सुनवाते हैं। जब हमने पूछा आप क्या क्या दिखाते हैं, हम मोबाइल दिखाते हैं। और फिर मैंने लिटरेचर सर्च किया तो डेटा ये है कि जो बच्चों का मीडिया एक्सपोजर या हम जो स्क्रीन टाइम कहते हैं एक्सपोजर है, right one month to two month से शुरू हो जाता है। और जब हमने और देखा तो मीडियन एज जो फर्स्ट एक्सपोजर टू स्क्रीन है वो टेन मंथ्स है।
अच्छा, दस महीने से देखना शुरू कर देता है।
दस महीने से मीडिया का या ये विजुअल स्क्रीन टाइम का एक्सपोजर हो जाता है बच्चों में। और मुझे याद है जब हम लोग बड़े हुए थे तो हमारे घर में तो मुझे लगता है कि दस बारह साल तक टेलीविज़न ही नहीं रहा था, हमें तो पता ही नहीं था, हम तो आपस में खेलते थे, एक दूसरे को देखते थे, समझते थे।
टेलीविज़न भी, हाँ। हाँ जी जी जी।
तो ये एक बदलाव बहुत देखा गया है। अगर हम बड़े बच्चों में भी बात करें तो आजकल स्पेशली कोविड के बाद चीज़ें बहुत बदल गई हैं, एंड जिसको हम कहते हैं now this is the new era of screen time. Screen time हर चीज़ खराब ही नहीं होता, तो लर्निंग के लिए, एजुकेशन के लिए अब यूज़ होता है, लेकिन इस पे बच्चों को कैसे यूज़ करना चाहिए और कैसे इसको यूज़ करा रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर हम देखें कि बड़े बच्चों में हमने तो दे दिया कि हाँ स्कूल का होमवर्क आ रहा है या रहा है, लेकिन एक्चुअली वो होमवर्क देख रहे हैं कि वो कहीं और ही, तो होमवर्क आना है, ये आना है, तो हमने पता लगा उन्हीं को फ़ोन एक दिलवा दिया कि भाई हम तो ऑफिस में हैं दोनों पेरेंट्स। अब उसके बाद वो पीछे केवल होमवर्क कर रहे हैं कि वो क्या कर रहे हैं हमें पता ही नहीं। तो स्क्रीन टाइम का मिसयूज़ बहुत ज़्यादा हो रहा है। सोशल मीडिया, फेसबुक, ट्विटर, हमें पता ही नहीं है कि कब यूज़ करना चाहिए, कब इनका एक्सपोजर होना चाहिए। बच्चे बस एक दौड़ लगी हुई है स्क्रीन टाइम की।
क्या कोई गाइडलाइंस है इसके लिए?
बिल्कुल, डब्ल्यू एच ओ, बहुत सारी प्रोफेशनल बॉडीज़ ने इन सब पे बहुत मंथन करके और एक्सपर्ट्स ने मिलके कमिटीज़ में बैठ के इस पे गाइडलाइंस बनाई हैं, जो कि जब मेरे पास जब पेरेंट्स आते हैं, हम बताते हैं उनको, तो उनका अरे मैम हमें तो ये पता ही नहीं था। तो जो गाइडलाइंस है मैं इस समय शेयर करना चाहूँगी कि जो पहले दो साल का जब बच्चा होता है, जो रिकमेंडेशंस है कि ज़ीरो स्क्रीन टाइम, मतलब जो शुरू के दो साल है जिसको हम कहते हैं golden period of brain development, जहाँ बच्चे का मानसिक विकास शारीरिक विकास के संग संग सबसे ज़्यादा होता है, उस समय हम screen time, zero screen time, कोई स्क्रीन टाइम नहीं देने की गाइडलाइंस है।
एक ही चीज़ अलाउड है इन वर्षों में, वो है video calling with relatives, parent, जैसे दादी, बाबा, मामा, चाची अगर बहुत दूर हैं तो उनसे आप वीडियो कॉलिंग अलाउड है। तो बेसिक फंडामेंटल ये है कि स्क्रीन टाइम हम मना इसलिए कर रहे हैं इस एज में क्योंकि screen time there is interactive interface नहीं है। मतलब इसमें आप बच्चा देख रहा है और वो साइलेंटली देखता चला जा रहा है, वहाँ से कोई इनपुट आए फिर उससे हम एक इनपुट के, तो वो बायलैटरल जो उसको कहते हैं ना एक इंटरेक्शन, वो दो तरफा संवाद कुछ है ही नहीं।
हाँ, दो तरफा दो तरफा संवाद नहीं है।
तो वीडियो कॉलिंग में वो चीज़ अवॉइड हो जाती है, वहाँ दो तरफा संवाद है, इसलिए वीडियो कॉलिंग अलाउड है। फिर दो से पाँच साल में जो स्क्रीन टाइम अलाउड है वो वन आवर अलाउड है। वो वन आवर को जो कहते हैं गाइडलाइंस कि आप दो सेशंस में डिवाइड कर सकते हैं बीस से तीस मिनट के। लेकिन ये भी जो स्क्रीन टाइम है that should be, उसमें कहते हैं कि एजुकेशनल लर्निंग के लिए ही ज़्यादातर यूज हो और वो भी पेरेंटल मॉनिटरिंग या सुपरविजन के अंडर में। उसके अलावा रिक्रिएशन के लिए स्क्रीन टाइम इस एज में भी बहुत ज़्यादा नहीं रिकमेंडेड है। पाँच साल से ऊपर जो गाइडलाइंस हैं पाँच से बारह और फिर एडोलेसेंट एज में जो रिकमेंडेशन है that is balance screen time. अब अगर हम देखें बैलेंस स्क्रीन टाइम का क्या मतलब है, तो हमें एक्सेस स्क्रीन टाइम जिसको हमने डिफाइन या डब्ल्यू एच ओ या प्रोफेशनल बॉडीज ने डिफाइन किया है, वो उसका मतलब है कि बच्चा स्कूल भी जा रहा है, बच्चे को होमवर्क भी करना है। जो गाइडलाइंस है कि at least one hour of daily physical activity भी होनी चाहिए और हंड्रेड परसेंट नो नो है मील टाइम्स में स्क्रीन टाइम, जो कि अगर हम देखें चालीस से साठ परसेंट फैमिलीज में ये देखा गया है कि बच्चे को खिलाने के लिए या खाते समय स्क्रीन टाइम देते ही हैं, जो कि बिल्कुल एब्सोल्यूट नो नो है।
यानी खाते समय बिल्कुल भी नहीं।
तो अगर हम मिलाएँ स्कूल, फिर होमवर्क, फिर मील टाइम, फिर फैमिली टाइम, रिक्रिएशनल टाइम मतलब फिजिकल एक्टिविटी जिसमें offline means physical face to face जो बच्चों का इंटरेक्शन है, एंड अदर हॉबीज जो इस डेवलपिंग ब्रेन और डेवलपिंग बच्चों में हम इनकल्टेट करते हैं, म्यूजिक हो गया, स्पोर्ट्स हो गया, अदर हॉबीज। तो इन सब के संग अगर बच्चा वो स्क्रीन टाइम देखता है, बस उतना ही screen time is called the enough screen time. अगर किसी भी वजह से स्क्रीन टाइम इतना आ रहा है कि इन सब पैरामीटर्स में से टाइम कम हो रहा है या एडिक्वेट स्लीप जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अगर स्क्रीन टाइम इतना है कि इन सब चीज़ों प्लस स्लीप में टाइम कम हो रहा है, then that is called excess screen time. So these are the guidelines of screen time in these age groups, along with बहुत सारी चीज़ें और भी ऐड करी गई हैं इन गाइडलाइंस में, जैसे जब भी हम स्क्रीन टाइम दें, चाहे अडोलेसेंट भी हो अप टू एटीन ईयर्स, क्योंकि ये बड़ा सेंसिटिव पीरियड ऑफ लाइफ है जहाँ सडनली बच्चे को ऑटोनॉमी तो आ गई है लेकिन अभी इमोशनल डेवलपमेंट इतना स्ट्रांग हुआ नहीं है, तो बच्चे बहुत जल्दी इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। तो इन बच्चों में पेरेंटल सुपरविजन कि बच्चे क्या देख रहे हैं क्या नहीं, उनकी मॉनिटरिंग, कितनी देर देख रहे हैं, कुछ स्पेसिफिक क्या साइट्स देख रहे हैं, ये सारी चीज़ें अंडर पेरेंटल सुपरविजन होनी चाहिए, पेरेंट्स को अवेयर होना चाहिए कि क्या चल रहा है।
जी।
तो ये गाइडलाइंस कहती है।
डॉक्टर श्रुति कुमार, ये बताएँ कि समस्याएँ कहाँ पर आ रही हैं, क्यों इसकी बात इतनी की जा रही है कि पेरेंटिंग में ध्यान रखने की ज़रूरत है कि बच्चे का स्क्रीन टाइम ज़्यादा ना हो?
स्क्रीन टाइम से बहुत सारे हार्मफुल इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं हर लेवल पे। अगर हम बात करें सबसे पहले फिजिकल, तो आजकल आप देख रहे हो कि पहले हम बहुत ज़्यादा मैल न्यूट्रिशन की बात करते थे, अंडर न्यूट्रिशन, एक्चुअली मैल न्यूट्रिशन तो दोनों चीज़ हो गई, बट अंडर न्यूट्रिशन जहाँ बच्चों का वेट नहीं बढ़ रहा।
कुपोषण की बात,
अभी क्या हो रहा है, जो एपिडेमिक आया है वो है ओबेसिटी का, मोटापा।
मोटापा।
तो हो क्या रहा है कि बच्चे स्क्रीन टाइम पे बिजी हैं, स्क्रीन टाइम पे बैठे हुए हैं, तो फिजिकल एक्टिविटी हो नहीं रही, प्लस वो क्या खा रहे हैं, कितनी उनकी सटाइटी लेवल, अब उनका जो कंजम्पशन है वो क्या खा रहे हैं, कितना खा रहे हैं, वो उनको खुद ही नहीं पता, क्योंकि वो पूरा इन्वॉल्वमेंट उनका स्क्रीन टाइम पे है। तो कब खाना अब मेरा हो गया, वो चीज़ ओवरकम हो जा रही है। प्लस स्लीप डिप्राइव हो रहे हैं। जब स्लीप डिप्राइव होता है तो बहुत सारे हार्मोनल इफेक्ट्स होते हैं, लेप्टिन, ग्रेलिन, जो कि सटाइटी यानी जो सेटिस्फैक्शन है कि हाँ फूड खा लिया हमने, अब और नहीं चाहिए, उस चीज़ को कम कर देते हैं। तो वो भी है। डिस्टर्ब स्लीप होने की वजह से साइकोसोशल इमोशनल इफेक्ट बहुत होते हैं। बहुत सारा क्या कंटेंट बच्चे देख रहे हैं, जो स्पेशली अडल्ट सिक्स इयर्स के ऊपर वाले बच्चे स्पेशली अडल्ट रेटेड मटेरियल्स बहुत सारा देख रहे हैं, उसमें वायलेंस, अग्रेशन, तो उनके लिए उस ग्रोइंग पीरियड ऑफ जो ब्रेन है उसमें लाइफ लॉन्ग इम्पैक्ट छोड़ के जा रहा है। दूसरी चीज़ आजकल आप बहुत सुन रहे हैं कि बच्चों में लैंग्वेज एंड सोशल डिले, जिसको हम कहते हैं सोशल कम्युनिकेशन कम हो रहा है, बहुत सारे टर्म्स आ गए आजकल, वर्चुअल ऑटिज्म एंड ऑल, वो भी स्क्रीन टाइम से बहुत ज़्यादा इफेक्ट आ रहा है, स्पेशली कोविड के बाद, क्योंकि कोविड में दो साल बिल्कुल बच्चे अंदर थे, पेरेंट्स को भी वर्क फ्रॉम होम था, तो स्क्रीन टाइम खूब यूज़ किया गया to make the children busy, उनको बिजी करने के लिए, जिससे वो डिस्टर्ब ना करें पेरेंट्स को। अब वो बाहर भी नहीं जा सकते तो क्या करें। जब कोविड लॉकडाउन खुला तो सडनली एकदम स्पर्ज आया ऑफ चिल्ड्रन जो कि स्पीच, लैंग्वेज, सोशल कम्युनिकेशन एकदम डिलेड था। तो बहुत सारी स्टडीज भी हुई हैं इनमें, जिनमें देखा गया है कि स्क्रीन टाइम का डायरेक्ट कोरिलेशन है with language and social development. और भी चीज़ें जैसे विजन है, आँख, तो एक रूल जो बनाया गया है गाइडलाइंस में ट्वेंटी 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 रूल, जिसमें कहते हैं आप जब भी स्क्रीन टाइम जो बड़े बच्चे भी देखते हैं, इवन जो एजुकेशनल वाले बच्चे जो लर्निंग के लिए भी यूज़ कर रहे हैं स्क्रीन टाइम, आजकल तो सारी बुक्स भी स्क्रीन पे ही अवेलेबल हैं, सारे एजुकेशनल मटेरियल के ऐप्स हैं, वो कहते हैं ट्वेंटी मिनट्स आप स्क्रीन देखो, उसके संग ट्वेंटी मिनट ट्वेंटी सेकेंड्स का ब्रेक लो, तो ट्वेंटी मिनट्स के बाद फिर ये ब्रेक बहुत इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट इवन जो कोविड के टाइम गवर्नमेंट मिनिस्ट्री की एनसीईआरटी के संग कोलैबोरेशन करके जो गाइडलाइंस आई थी, प्रगत्या करके गाइडलाइंस थी शायद, उसमें उन्होंने हर एज ग्रुप के लिए स्पेसिफाई किया था कि जो लर्निंग ऑनलाइन चल रही है उसमें कितने लॉन्ग वो सेशंस रख सकते हैं। जैसे प्री प्राइमरी स्कूल था, उसमें केवल वन सेशन अलाउड था कंटिन्यूसली थर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स का ब्रेक के संग वन टू एट के बीच में टू सेशंस और नाइन टू ट्वेल्थ वाले बच्चों का फोर सेशंस। तो एकदम स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस थी कि कैसे कैसे, क्योंकि vision syndrome, computer vision syndrome एक चीज़ आ रहा है जो इसमें और आईज में वाटरिंग, हेडेक, स्ट्रेस, ये सारा because of the dryness, because of this excess screen time.
जी, ड्राइनेस भी।
फिर आप देख रहे हो आजकल छोटे छोटे बच्चों में नेक पेन, पोस्चर कितना ख़राब होता है, नीचे ऐसे झुक के गर्दन नीचे करके मोबाइल देखे जा रहे हैं, लैपटॉप पे बैठे हैं कंटिन्यूअसली, पोस्चर का ध्यान नहीं रख रहे क्योंकि कोई बताने वाला भी नहीं है, कोई सुपरवाइज करने वाला भी नहीं है, तो वो एक अगेन प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। So there are physical problems, social problems, communication problems, behavioural problems, ये सारी चीज़ें अल्टीमेटली एकेडमिक प्रॉब्लम्स के लिए एक बून वो देते हैं। जो
जी, आपने सारी बुराइयाँ की इसकी स्क्रीन टाइम की, क्या कुछ बेनिफिशियल भी है? क्या कुछ फ़ायदेमंद चीज़ें भी हैं?
हाँ बिल्कुल, अगर सही तरीके से गाइडलाइंस के हिसाब से जो इतने एक्सपर्ट्स ने बनाई है उसके संग अगर हम लेके चले तो स्क्रीन बहुत बेनिफिशियल रहा है, स्पेशली कोविड टाइम में हमें एक दूसरे से कनेक्ट करने के लिए। कितना टाइम अकेले बैठना एक अपने आप में डिप्रेशन आदमी को ले सकता है, स्पेशली जो अकेले रह रहा हो। जो कोविड पेशेंट्स थे, I remember मेरे को तीन बार कोविड हुआ है और मेरे को फर्स्ट जो लॉकडाउन था उसमें चौदह दिन का आइसोलेशन था। उस चौदह दिन में अगर स्क्रीन नहीं होता तो मेरे लिए बहुत प्रॉब्लम है, जबकि तो और जो बड़े अडल्ट्स हैं तो एक अच्छा मीडियम है। प्लस बच्चों के लिए भी अगर हम देखा जाए बहुत सारा लर्निंग मटेरियल जो कि हम बुक्स और इससे नहीं, प्रैक्टिकल लर्निंग जिसको कहते हैं, वो हर चीज़ हम बुक्स में नहीं रख सकते या इतना नहीं पढ़ सकते, जो प्रैक्टिकली बच्चा होता हुआ देखे वीडियो में, वो बहुत यूजफुल चीज़ होती है। अगर हम उसी मीडिया को इंटरेक्टिव फेज बना दें, जैसे मेरे पास बच्चे, क्योंकि मैं डेवलपमेंटल पीडियाट्रिशियन भी हूँ, तो इस बहुत बच्चे ऑटिज्म के भी आते हैं और हम लोग अक्सर यही बोलते हैं और सुनते पेरेंट्स भी, no screen time, no screen time. लेकिन बहुत बार मैं पेरेंट्स को गाइड करती हूँ स्क्रीन को कैसे यूज़ करना है उन बच्चों के डेवलपमेंट के लिए। बहुत सारे बच्चे जो कम्युनिकेट नहीं कर रहे हैं, जो टीवी मोबाइल को देख के अगर पेरेंट्स साथ में बैठे हैं और उसको as an interactive phase parents अगर उसको बना देते हैं तो वो बहुत अच्छा मीडियम है लर्निंग के लिए।
अब बात करते हैं एडिक्शन की। ये जो लत लग जाती है मीडिया एडिक्शन, ये क्या है? बल्कि सोशल मीडिया एडिक्शन कहेंगे।
तो ये एडोलेसेंस में अगर आप देखो सोशल मीडिया एडिक्शन, वो आजकल हमें पता ही नहीं है। छोटे छोटे बच्चे नौ साल दस साल आजकल फेसबुक में है, ट्विटर इंस्टाग्राम पे है, वो क्रेज़ है, एक को देख के एक बस चलता जा रहा है। तो पेरेंट्स को कई बार अवेयर ही नहीं है कि मेरा बच्चा एक्चुअली फेसबुक पे इस पे क्या कर रहा है, किससे बात कर रहा है। जो टेक्सटिंग है, व्हाट्सएप में कहीं से भी मैसेज आ गया किसी का, उसको रिप्लाई कर रहा है, किस तरह के रिप्लाई कर रहा है। तो ये सारे बड़ी आजकल प्रॉब्लम्स हैं। साइबर बुलिंग एक अलग आजकल प्रॉब्लम है। आप देखो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, इनका जैसे हर बार आजकल आप जितने भी ये बैंक्स हैं वो आपको मैसेज करते हैं कि भाई ओटीपी।
मत शेयर करो, ये करो। तो ये सारे बच्चों को इतना आइडिया नहीं होता। गेम्स हैं वो खेले जा रहे हैं, ये सब बहुत प्रॉब्लम है। तो इनको कब कहेंगे एडिक्शन, ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए भी गाइडलाइंस है।
तो क्या इसके लिए भी गाइडलाइंस है डॉक्टर?
ऐसा नहीं है कि जितने वीडियो गेम्स हैं they are absolute no no कि नहीं बच्चों को बिल्कुल नहीं देना है, या गेम्स खेल रहे हैं या लूडो। कई बार हमारे बच्चों में प्लानिंग करना, ऑर्गेनाइजेशन करना, क्विक सोचना, ये सारी चीज़ें डेवलप भी होती हैं इन चीज़ों से। लेकिन वही जैसे मैंने बोला पहले भी कि पेरेंट्स के साथ रह के और राइट टाइम राइट अमाउंट वो इम्पोर्टेंट है। तो अगर हमें लगे जो गाइडलाइंस कहती है एडिक्शन हम कब कहेंगे, अगर हमारा बच्चा स्क्रीन से हटा दिया उसकी वजह से वो सो नहीं पा रहा, छुप छुप के वो कहीं से कहीं से बस मिल जाए उसको, ऐसा बिहेव कर रहा है, उसकी वजह से उसके ग्रेड्स फॉल कर रहे हैं, उसकी हॉबीज से वह दूर जा रहा है, और अगर हम कुछ कह रहे हैं तो वो एबनॉर्मल बिहेव कर रहा है, तो वो तब हम कहेंगे एडिक्शन है। तो उस एडिक्शन को अगर वो एडिक्शन स्टेज में चला जाता है तो उसको बहुत ही, पहली बात तो बहुत ही प्यार से, बहुत ही संभाल के उसको हैंडल करना है। अपने बच्चे के संग हमेशा हमें फ्रेंडली बनना है। तो हम कोई भी स्क्रीन, कोई भी चीज़ हमारा रिप्लेसमेंट नहीं है। और बच्चा बहुत ही मोल्डेबल होता है, जो हम कहते हैं ना zero to five years stage of neuroplasticity. बच्चा इतना चिकनी मिट्टी की तरह होता है, जैसे मोल्ड करो वैसे मोल्ड हो जाएगा। लेकिन हमें कभी कभी इतना एडिक्शन हो जाता है कि हम भी नहीं हैंडल कर पाते, तब हम मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल, अपने पीडियाट्रिशियन, इन सब की कभी कभी मदद भी लेनी पड़ती है इस गेमिंग एडिक्शन या मीडिया एडिक्शन को ओवरकम करने के लिए।
डॉक्टर श्रुति कुमार, ये बताएँ कि जब हम स्क्रीन टाइम में ज़्यादा व्यस्त हैं तो हम बताएँ कि ये चीज़ें इस्तेमाल करते समय दिक्कत ना आए, जिसे कहते हैं गुड ऑनलाइन मैनरिज्म, ये क्या है, इसके बारे में थोड़ा पेरेंट्स को बताएँ।
तो good line good online mannerism में सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि हम अपने बच्चों के संग को व्यूइंग जिसको कहते हैं, कि उनके साथ हम भी साथ में देखें, पूरे टाइम नहीं भी तो थोड़े टाइम, कि वो क्या देख रहे हैं, क्या कंटेंट है। तो जो स्पेशली जो गलत ऐप्स हैं, जो वेबसाइट्स हैं, जो बच्चों एडल्ट वेबसाइट्स हैं, उनको हम अपने फ़ोन पे या जो भी बच्चा यूज़ कर रहा है डिवाइस, उससे ब्लॉक ही कर दें, बेस्ट है। फिर उनको हम नॉलेज भी ज़रूर दें कि क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, जिससे अगर अवेयर होंगे तभी आपसे शेयर करेंगे कि अगर उनको कोई गलत कंटेंट सामने आता है, कोई गलत मैसेजिंग करता है, या कोई ऐसा इंसान होता है जिसको वो जानते नहीं हैं, उससे सोशल मीडिया से ही स्पेशली एडोलसेंस में उससे फ्रेंडशिप हुई और उससे मिलने जाते हैं पर्सनली, तो वो अकेले ना जाए, या उनको कोई गलत तरह की मैसेज देता है वो पेरेंट्स को तुरंत बताएँ। तो इस तरह की टॉक बच्चों से, जैसे हम कहते हैं ना, जैसे बड़े बच्चे होते हैं एडोलसेंट, उनको हम सेक्स एजुकेशन भी देते हैं, उसी तरह हमें सोशल मीडिया एंड साइबर की भी एजुकेशन बच्चों को ज़रूर देनी चाहिए।
डॉक्टर श्रुति कुमार, हमारे श्रोताओं को एक बात और बताएँ कि जैसे सबके लिए गाइडलाइंस है, क्या पेरेंट्स के लिए भी कोई निर्धारित गाइडलाइंस है कि उनका स्क्रीन टाइम कितना होना चाहिए?
हाँ, ये बहुत अच्छी बात की कि जो फैक्टर्स हैं ना स्क्रीन टाइम किन बच्चों में ज़्यादा होता है, वो भी इस पे डिपेंड करता है कि उनका इन्वायरमेंट कैसा है। जैसे जो बच्चे घर में जिनको स्क्रीन टाइम दे दिया गया शुरू से, है ना, जिनके पेरेंट्स स्क्रीन टाइम पे ज़्यादा हैं, भाई पेरेंट्स बच्चों को तो मना कर रहे हैं कि आप स्क्रीन नहीं देखो, लेकिन खुद स्क्रीन टाइम पे बैठे हुए हैं। तो हम किसी भी चीज़ को सिखाने के लिए ना बच्चे के लिए we have to be role models. जब हम खुद रोल मॉडल्स होंगे तभी हमारा बच्चा हमसे सुनेगा। बहुत सारी चीज़ों के लिए ना हम बच्चों को हर समय नो नो नो, तो कई बार बच्चे ना रिबेल करते हैं। तो we have to make positive environment in the home. So it has to be mostly yes yes and some no. So there has to be rules in the house कि एब्सोल्यूट नो नो क्या चीज़ें हैं एंड सम थिंग्स जो बच्चों की हम मान भी सकते हैं। So that is very important. घर में कुछ जोन्स होने चाहिए जो कि डिजिटल फ्री जोन्स हैं, स्पेशली डाइनिंग टेबल। जब हम खाना खाएं तो no screen time at all. That is a good family time जब हम बात कर सकते हैं अपने दिन के बारे में, क्या हुआ, हम कुछ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कर सकते हैं बच्चों के संग, जिससे बच्चे सीखेंगे, और बच्चों के एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं उनको सटल तरीके से एडवाइस देते हुए। आजकल जो नया कॉन्सेप्ट है डिजिटल फास्टिंग, कि हमें ज़रूर ऑब्जर्व करना चाहिए कि there should be some time throughout one week में, at least some time in some day जो कि हम खुद भी और बच्चों को भी बिल्कुल डिजिटल फ्री कर दें and we are spending just family time.
जी।
So that is very important and will help a long way in inculcating a lot of good habits, lot of good family values in children.
जी, तो अंत में क्या कहना चाहेंगे?
अंत में यही कहेंगे कि मेरा जो एक्सपीरियंस है फिर डेवलपमेंटल बिहेवियर पीडियाट्रिक्स, उसमें जो मैंने एक्सपीरियंस किया कि पेरेंट्स को पता ही नहीं है regarding dos and don'ts. So मेरा AKASHVANI से भी यही एम है कि ये अवेयरनेस सब जगह जाए कि एक्चुअली क्या रिकमेंडेड है और क्या सही है और क्या नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि screen time zero screen time, but what is good screen time और what is healthy screen time और what is unhealthy screen time, इसकी अवेयरनेस आप सब लोगों को जो हमें सुन रहे हैं वो लें। और मेरा यही अनुरोध है उन सारे श्रोताओं से, इसको आगे बढ़ाएं। तो हमें इसको एक जैसे कहते हैं वायरल करना, तो इसको समाज में वायरल करना है कि क्या सही है या हेल्दी स्क्रीन टाइम है और क्या अनहेल्दी स्क्रीन टाइम है।
जी। तो डॉक्टर श्रुति कुमार, आज आप इस कार्यक्रम में आई और आपने स्क्रीन टाइम और पेरेंटिंग विषय पर बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हमारे श्रोताओं के साथ साझा की। निश्चित तौर पर जो बातें आपने बताई हैं उनका लाभ हमारे श्रोता, खास तौर पर जो अभिभावक हैं, वो अवश्य उठाएंगे। आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
धन्यवाद अनिल भारती जी।